नमस्कार गाइज, SSC CPO 2023 का physical 14 तारीख से शुरू हो रहा है। 14 नवंबर से 20 नवंबर के बीच इसका physical होने वाला है। यहां पर मैं आप लोगों को बता दूं कि 2022 Cpo का जो physical हुआ था वो मैंने पास किया हुआ है। दिल्ली का जो एसएसबी ग्राउंड है वहां पर मेरा physical हुआ था 3 फरवरी 2023 को। जब मैं physical पास करके सेंटर से बाहर निकला था तो उस टाइम मैंने एक वीडियो शूट किया था जिसमें मैंने कंप्लीट ग्राउंड की जो डिटेल है उसके बारे में बता रखा है कि अंदर का स्टाफ कैसा है, running कैसे हुई और वहां पे क्या क्या जो हाई जंप है, लॉन्ग जंप है, वो सब मैंने एकदम डिटेल से बता रखा है। और जो स्टूडेंट पास करके बाहर निकले थे उनका भी मैंने रिव्यू ले रखा है कि आपकी घर पे टाइमिंग क्या आती थी और यहाँ पे आपका जो पास हुआ या नहीं हुआ। तो मैंने वो एक कंप्लीट वीडियो बना रखा है उस एसएसबी ग्राउंड का। तो ये वाला वीडियो देखने के बाद जिन स्टूडेंट का एसएसबी ग्राउंड दिल्ली के अंदर physical होने वाला है वो लोग उस वीडियो को जरूर देख ले। उस वीडियो का जो लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और मेरा जो ये चैनल है इस चैनल पर भी आपको वो वीडियो मिल जाएगा। लेकिन पहले आप इस वीडियो को जरूर देखना क्योंकि अभी मैं आपको कुछ ऐसी चीजें बताने वाला हूं जो आपके लिए बहुत ही ज्यादा जरूरी है, क्योंकि लापरवाही की वजह से काफी सारे स्टूडेंट है वो physical में फेल हो जाते हैं। यहां पर एडमिट कार्ड में एंट्री टाइम है वो छह बजे का दे रखा है। एंट्री के वक्त आप लोगों के पास क्या क्या डॉक्यूमेंट होने चाहिए, admit card, ID card, photo और ड्राइविंग लाइसेंस। ध्यान रखना, ड्राइविंग लाइसेंस अगर आप लोगों के पास है तो वो आप अपने साथ ले जाना ओरिजिनल, और उसकी एक फोटोकॉपी जरूर साथ ले जाना। जिनके पास है वो तो ले जाएं और जिनके पास नहीं है ऐसा नहीं है कि वो लोग रिजेक्ट हो जाएंगे। यानी वो जिनके पास ड्राइविंग लाइसेंस नहीं है वो लोग दिल्ली पुलिस एसआई के लिए एलिजिबल नहीं होंगे, बाकी सारी पोस्टों के लिए वो लोग एलिजिबल होंगे। आपके एडमिट कार्ड के अंदर एंट्री टाइम है छह बजे के दे रखा है, तो क्या सर अगर हम छह बजे के बाद जाएंगे तो हमें वो एंट्री नहीं देंगे? ऐसा नहीं है। अगर आप छह बजे के बाद भी जाते हो तो भी आपको एंट्री मिल जाएगी। आठ या साढ़े आठ बजे तक वो एंट्री दे रहे थे जब हम physical दे रहे थे उस टाइम, आठ साढ़े आठ बजे तक वो आप लोगों को एंट्री दे देते हैं। लेकिन मेरा आप लोगों को सजेशन यही है कि आप लोग सेंटर पर छह बजे से पहले पहुंच जाइए। हम लोग पांच बजे वहां पर पहुंच गए थे। इसका फायदा यह है कि आप जितना जल्दी वहां पे जाओगे आपकी बारी उतना जल्दी आएगी, क्योंकि वहां पर अंदर जब running का वो बैच बनता है ना तो पंद्रह पंद्रह या बीस बीस स्टूडेंट के running के बैच बनते हैं। तो शुरुआत के बैच के अंदर अगर आपकी running होती है तो आपके लिए फायदा है, क्योंकि शुरुआत के बैच है वो जल्दी आठ साढ़े आठ बजे उनकी running हो जाती है। फिर क्या है, दस साढ़े ग्यारह बजे बाद के जो स्टूडेंट होते हैं उनके दस या ग्यारह बजे के आसपास running होती है, तब धूप निकल जाती है। हालांकि अभी तो थोड़ी सर्दी आ गई है तो इतनी प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आप कोशिश करें कि सेंटर पे आप टाइम पे पहुंच जाए। और एंट्री होने के बाद जो आपके पास इलेक्ट्रिक सामान होगा, मोबाइल वगैरह, वो आपसे जमा कर लेंगे वहां पे, और अपनी बैग है वो अपने साथ ले जा सकते हो जिसमें कपड़े वगैरह, फल फ्रूट वगैरह वो होंगे। और वहां पे running जो 1600 मीटर running है वो स्टार्ट होने से पहले आपको आधा घंटा मिलेगा जिसमें आप पानी पेशाब कर सकते हैं, फ्रेश हो सकते हैं और फल फ्रूट खा सकते हैं। यहां पर ध्यान देने योग्य बात यह है कि कुछ स्टूडेंट क्या करते हैं कि जब running स्टार्ट होती है, running स्टार्ट होने से पहले वो लोग इतना खा लेते हैं, केले वगैरह, बिस्कुट, भुजिया, मतलब इतनी सारी चीजें ठूस लेते हैं मुंह में, फिर ऊपर पानी भर के पेट ऐसे ढोल जैसा कर लेते हैं, जिसकी वजह से जब वो running करते हैं तो यहाँ पे फिर ये उनका ना दर्द शुरू हो जाता है, वो running पूरी कंप्लीट नहीं कर पाते। तो यहाँ पर आप लोगों को ध्यान रखना है कि खाने पीने पर खास तौर से आपको ध्यान रखना है कि ज्यादा मत खाएं। अगर आप लोग केले वगैरह लाए हैं तो नॉर्मल एक या दो केले खा ले और ज्यादा पानी मत पिए, नॉर्मल थोड़ा सा आप पानी पिए। और अब आपकी सबसे पहले 1600 मीटर की running होगी। 8-9 बजे के बीच आपका जो पहला बैच है उसकी running करवाई जाएगी। तो यहां पर कई सारे स्टूडेंट का क्वेश्चन आता है कि सर 1600 मीटर की जो running होती है उसमें हमारा टाइम रहता है साढ़े छह मिनट का, तो क्या अगर हम एक या दो सेकंड लेट हो जाते हैं तो वो हमें पास कर देते हैं? जी हाँ, अगर आप एक या दो सेकंड लेट हो जाते हो तो वहां पर अगर स्टाफ बहुत ज्यादा अच्छा है तो ही वो आप लोगों को पास करते हैं। कई जगह हो सकता है, लेकिन हमारा जो SSB Ground था वहां पर जो स्टूडेंट एक या दो सेकंड लेट आया था उसको भी उन्होंने वो अंदर ले लिया था, ऐसा नहीं कि उसको फेल कर दिया था। जब आपकी 1600 मीटर की running होती है ना, तो जब पहला आप सर्किल सर्किल के अंदर दौड़ते हो उस टाइम क्या आपके आगे आगे एक बाइक वाला चलाता है, एक उल्टा बैठा रहता है, इसकी आपकी रिकॉर्डिंग करता है, वो आगे आगे चलता है, बाइक आगे आगे चलती है और आपको उसके पीछे पीछे भागना होता है। इस प्रकार आपको पूरी 1600 मीटर running है कंप्लीट करनी पड़ती है। और यहां पर जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो है डर। काफी सारे स्टूडेंट है ना, उनको डर लगने लग, लग जाता है running से। जो 1600 मीटर की running है उससे काफी सारे स्टूडेंट है वो घबरा जाते हैं पहले से, जिसकी वजह से घर पर उनकी टाइमिंग आ जाती है फिर भी वहां पर वो क्वालिफाई नहीं कर पाते हैं। इतनी सारी घबराहट यार, समझ नहीं आ रहा आप लोग इतने क्यों घबराते हो। आप लोगों को वो कोई ओलंपिक के लिए थोड़े ले जा रहे हैं, ओलंपिक वालों के बंदों के बीच आपको खड़ा कर देंगे कि वहां भागो भागो, आपको यहां भागना है। सिर्फ 1600 मीटर running ही तो है। मैं मेरा बता देता हूं कि मेरा जो टाइम है ना, क्योंकि टाइम बहुत कम मिला था पिछली बार physical का, इसी वजह से मेरा टाइम है ना वो छह पचास का टाइम था, लेकिन मैं बिल्कुल घबराया नहीं। मैंने सोचा जो होगा वो देखा जाएगा। 1600 मीटर running करनी है, अपने को गिव अप नहीं करना है। वहां पे 1600 मीटर running करनी है और बीच में रुकना नहीं है, जो होगा वो देखा जाएगा। जब मैं यहां पे running करने आया तो यहां पे जब मेरा पहला जो राउंड है वो तेजी से कंप्लीट हो गया था, जिसकी वजह से मेरे अंदर काफी कॉन्फिडेंस है और मैंने सोचा अब जो होगा वो देखा जाएगा। ऐसा तो है नहीं कि हम 1600 मीटर के अंदर जी जान लगाएंगे तो मर जाएंगे। जी जान आप अपने लगा देना। अगर जिनका घर पे टाइमिंग सात मिनट का टाइम है ना, वो वहां पे पूरा जी जान लगा देना। आप गिव अप मत करना, आपको गिव अप बिल्कुल नहीं करना है। एकदम आपको ऐसे सोचना है कि बस अब हो गया हो गया हो गया, क्योंकि 1600 मीटर के अंदर आप लोग ऐसा है नहीं कि आप लोग बेहोश हो जाओगे, कुछ भी नहीं होगा। मैं गारंटी से कहता हूं कुछ भी नहीं होगा, बस आप गिव अप मत करना। मेरा आप लोगों से यही रिक्वेस्ट है कि आप लोग रुकना मत बीच में। अगर भागते रहोगे आप लोग तो आपका टाइमिंग आ जाएगा। मेरा वहां छह बीस का टाइम आया था जब मैंने running कंप्लीट की थी। तो आप लोगों को यही ध्यान रखना है। और इसके बाद आप लोगों को जो सारे बैच हो जाएंगे कंप्लीट, इसके बाद आप लोगों को आधा घंटा मिलेगा सोलह सौ, ये जो 100 मीटर की running होती है उससे पहले। अब ऐसा नहीं है कि 100 मीटर की running है इसके जस्ट कंप्लीट होते ही भगवा देंगे, आपको आधा घंटा देंगे, अपना पानी वानी पी लीजिए और सांस वगैरह कवर कर लीजिए, फिर आपकी 100 मीटर की running होगी। और 100 मीटर में भी अगर एक दो सेकंड का फर्क आ जाता है तो वो पास कर देते हैं, ऐसा नहीं है 100 मीटर के अंदर कोई फेल हुआ ही नहीं। हमारा जो running हुआ था उसमें 1600 मीटर में हालांकि हर बैच के अंदर पांच छह पांच छह बंदे रह गए थे, लेकिन 100 मीटर के अंदर जिन्होंने 1600 मीटर कंप्लीट की थी ना, वो बंदा 100 मीटर के अंदर फेल हुआ ही नहीं। 100 मीटर कंप्लीट होने के बाद आपका ये लॉन्ग जंप होगा। लॉन्ग जंप है ना, इसमें तीन चांस मिलते हैं, उसके बाद हाई जंप होगा, उसमें भी तीन चांस होते हैं। और इनमें में अगर आप लोगों ने तैयारी कर रखी है तो आप लोग ये कर पाओगे। वहां पे क्या एक डंडा लगा हुआ होता है, अगर थोड़ा सा उसके पैर टच हो जाता है तो अगर किस्मत अच्छी हुई तो वो गिरता नहीं है, लेकिन कई बार वो गिर जाता है। बहुत बार हमारा पैर टच हो जाता है जो हाई जंप में डंडा होता है। इसके बाद आप लोगों को क्या होगा, वो सात किलो का जो होता है ना गोला स्पेयर, वो आप लोगों से फेंकवाएंगे। ये अगर आप लोगों ने अभी तक स्पेयर को देखा नहीं है या फिर आप लोगों ने अभी तक छुआ नहीं है, फिर भी आप लोग क्वालिफाई कर जाओगे, क्योंकि ये सभी जितने भी स्टूडेंट जो पतले पतले स्टूडेंट थे उन्होंने भी, भी मतलब फेंक दिया था पंद्रह मीटर। वो एकदम आसान होता है, कोई भी उसके अंदर फेल नहीं होने वाला है। ये सभी कंप्लीट होने के बाद फिर आप लोगों को बैठा दिया जाएगा। फिर आप लोगों का हाइट और जो ये है ना आप लोगों का सीना, ये सब चेक होगा। इसमें भी आप लोगों को बाहर नहीं करते हैं। अगर आप थोड़ा सा और वेट हो फिर भी आप लोगों को यहाँ वहां पे दिक्कत नहीं होने वाली है, क्योंकि उनको पता है जब मेडिकल होगा उस टाइम ये लोग कवर कर लेंगे। तो ये सब करते करते शाम तक टाइम हो जाता है, शाम के चार पांच बज जाते हैं। फिर आप लोगों को वहां पर वो सर्टिफिकेट दे देंगे और सर्टिफिकेट लेके आप बाहर निकल के अपने घर चले जाओगे। तो यहाँ पर मेन ध्यान रखने वाली बात यही है कि आपको एक तो घबराना नहीं है, अपना लाइसेंस साथ में ले जाना है और आपको गिव अप नहीं करना वहां पे। और खाने का भी ध्यान रखना है कि आप आ, कुछ भी मत खा लो, ऐसे ज्यादा केले वगैरह मत खाने है, नॉर्मल आपको खाना खाना है। और running से पहले अगर आप लोग जो ये चॉकलेट होती है ना, ये डेयरी मिल्क वाली, अगर पाँच मिनट पहले आप ये खाते तो कहते हैं कि तुरंत एनर्जी मिलती है, उसमें कार्बोहाइड्रेट वगैरह या जो बताते हैं कि होता है ऐसा, आप खा लेना, इससे आपके अगर थोड़ा फर्क पड़े तो वो बढ़िया बात है। बाकी अगर गाइज आप लोगों को कोई क्वेश्चन अगर दिमाग में आ रहा है तो आप लोग कमेंट कर दीजिए, मैं उसका रिप्लाई कर दूंगा। और चौदह तारीख को, जब चौदह तारीख को physical इसका होगा ना, तो उस टाइम शाम को एक वीडियो आ जाएगा, कंप्लीट वीडियो आएगा, डिटेल रिव्यू वीडियो आएगा कि स्टूडेंट कितने पास हुए हैं, ग्राउंड कैसा था, ये सब कुछ मैं आपको वीडियो के थ्रू प्रोवाइड करूंगा, तो आप उस वीडियो को जरूर देखना। Thank you so much.